Hey there and once again welcome to WsCube Tech, myself Bhagirath Giri. और इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कि किस तरीके से JavaScript की मदद से एक note app बन सकता है। सो गाइज, आप स्क्रीन पर देख सकते हो ये हमारा एक एप्लीकेशन है और जैसे रिफ्रेश करूंगा तो एक मेरे पास ये एक नोट यहाँ अवेलेबल है और मैं यहाँ लिख सकता हूँ हेलो एवरीवन, ओके। और अगर मुझे एक और नोट ऐड करना हो तो मैं यहाँ क्लिक करूंगा और यहाँ पर मैं लिख दूंगा how are you, ठीक है। तो ये मेरा एक नोट ऐड हो गया। और जैसे आप देखेंगे मैं साइड में यहाँ पर आता हूँ और साइड में क्लिक करता हूँ तो ऑटो सेव भी होता है। देखिए ये हो रहा है ऑटो सेव, और ऑटो सेव ये खुद भी होता है और आप भी चाहो तो इसको सेव कर सकते हो। अब ये सेव क्या कर रहा है कि जब आप यहाँ रिफ्रेश करोगे तो ये एज it is रहेगा, मतलब लोकल स्टोरेज की मदद से हमने इसको मैनेज करवाया है। साथ ही साथ आप डिलीट पे क्लिक करोगे तो ये यहाँ से डिलीट हो जाएंगे। रिफ्रेश करोगे तो एक नोट एटलीस्ट यहाँ पर रहेगा, जो आपने बनाया था वो आप डिलीट कर चुके हो, बट ये जो नोट है वो यहाँ पर बाय डिफॉल्ट एक रहेगा। तो यही सेम हम लोगों को अभी एक बनाना है, तो चलिए इसी यूआई को एज it is use करते हुए हम लोग बनाएंगे, बट मैं आपको यूआई भी पूरी तरीके से बनाना सिखाऊंगा, तो थोड़ा सा ये वीडियो लंबा हो सकता है, तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। ओके, तो ये हमारी एक HTML file हो गई और यहाँ पर हम लोग CSS link कर देते हैं। CSS ये हमारी custom.css हो गई और नीचे मैं स्क्रिप्ट टैग में लिंक करवा देता हूँ हमारी app.js को, ठीक है। तो js/app.js, okay. तो ये हमारी CSS की फाइल है और app.js है। CSS की फाइल में मैं कुछ बेसिक रीसेट्स कर देता हूँ, जैसे padding 0, margin 0, okay, box sizing border box, ठीक है। और ये हमारा इसको मैं लाइव सर्वर पे रन कर देता हूँ, ठीक है। हमें सेम UI बनाना है तो मैं फ्लैट UI वाली वेबसाइट पे चला जाता हूँ और कुछ इसी टाइप का मैं UI बनाऊंगा। सेम इसलिए बना रहा हूँ ताकि ज़्यादा UI बनाने में हमें माइंड ना लगाना पड़े। और यहाँ से आ जाते हैं, ठीक है। तो ये बैकग्राउंड ले लेते हैं, यहाँ पर बना लेते हैं हम लोग एक div.main, ठीक है। मेन है मेरा ये रहा, और मेन के अंदर हम लोग क्या करेंगे, विड्थ दे देंगे 100%, ठीक है। तो मेन 100% का होगा और मेन की मिनिमम हाइट जो होगी वो कितनी होगी, 100 VH होगी, मतलब व्यू पोर्ट का 100% होगा। और बैकग्राउंड कलर ये होगा जो हमने यहाँ पर दिया है, ठीक है। तो ये आप देख सकते हो, ये रहा आपका डॉक्यूमेंट जिसमें ये सेम बैकग्राउंड कलर है। आप चाहो तो कोई भी बैकग्राउंड कलर लगा सकते हो। अब नेक्स्ट हम लोगों को यहाँ पर इसको देना है डिस्प्ले फ्लेक्स, ठीक है। दो चीजें देनी है, एक तो इसको देना है डिस्प्ले फ्लेक्स और दूसरा हम लोगों को इसको देना है फ्लेक्स रैप रैप, ठीक है। अब नेक्स्ट हम लोग क्या करेंगे, तो इस मेन के अंदर हम लोग नोट बनाएंगे। एक काम करता हूँ, मैं इस मेन को एक आईडी बना देता हूँ, ठीक है। तो इस मेन को हम लोग एक आईडी रखेंगे क्योंकि मेन पूरे पेज में एक ही होने वाला है मेरा, ओके। तो मेन के अंदर डिव और डिव का नाम होगा नोट, तो एक पर्टिकुलर नोट बना रहा हूं मैं, ओके। तो इस नोट को हम लोग यहाँ से बनाएंगे डॉट नोट। इसकी विड्थ मैं 400 पिक्सल ले लूंगा और इसकी हाइट भी मैं 400 पिक्सल्स ले लूंगा। So width and height 400 pixels ले लेते हैं। बैकग्राउंड कलर मैं इसका दे देता हूँ व्हाइट, ठीक है। तो ये कुछ इस तरीके से दिख रहा है। और साथ ही साथ इसको हम लोग दे देते हैं मार्जिन, और मार्जिन में दे देता हूँ कुछ 15 पिक्सल्स की।
तो ये इस जगह पर आ गया, ठीक है। अब इसके अंदर हमें ऊपर वाला ये टूल बार बनाना है। तो टूल बार बनाने के लिए हम लोग क्या करेंगे, तो यहाँ पर एक डिव लगा देता हूँ, div dot tool, ठीक है। और टूल बार बनाने के लिए मैं टूल बार की CSS लिख देता हूँ। तो विड्थ सेल भी 100%, ठीक है। बैकग्राउंड कलर जो है वो मैं थोड़ा सा डार्क कलर ले लेता हूँ, तो ये वाला बैकग्राउंड कलर हो गया, ओके। और फिर इसके अंदर जो टेक्स्ट का कलर होगा वो होना चाहिए वाइट, ठीक है। और इसकी पैडिंग मैं दे देता हूँ 5 पिक्सल की, तो चारों तरफ से 5 पिक्सल की पैडिंग आ जाएगी और एक यहाँ पर हमारा टूल बार आ जाएगा। देख लेते हैं एक बार, ओके। ये हो गई विड्थ, ये हमने टूल लिखा है और यहाँ इंस्पेक्ट करके देखते हैं कि ये टूल क्यों नहीं आया है अब तक। तो नोट और I guess okay index HTML save नहीं की थी इसलिए, ठीक है। तो देखिए ये आ गया। अब हमें क्या करना है, हमें फॉन्ट ऑसम लगाना है और फॉन्ट ऑसम से ये वाले टूल्स लगाना है, ठीक है। तो फॉन्ट ऑसम की जो मेरी CDN है वो मैं लेके आ जाता हूँ, जो मैंने लास्ट प्रोजेक्ट में यूज़ की है वही ये पूरा मैं किट कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है। आप फॉन्ट ऑसम की वेबसाइट पर जाकर अपना किट डाउनलोड कर सकते हैं। वो कैसे करते हैं वो भी मैं समझा देता हूँ आपको। तो देखिए आपको जाना है फॉन्ट ऑसम, ठीक है, फॉन्ट ऑसम, और फॉन्ट ऑसम की वेबसाइट पे चले जाना है। यहाँ पर आ रहा है गेट स्टार्टेड फॉर फ्री, मतलब स्टार्ट फॉर फ्री लिखा हुआ है। यहाँ आप अपनी ईमेल आईडी डालेंगे तो ये आपको एक किट सेंड कर देंगे। उस किट में क्या होगा, ये एक URL होगी जो आपको लगा देनी है, मतलब एक स्क्रिप्ट टैग होगा जो आपको लगा देना है। तो चलिए अभी तो मैं सीधा आइकन्स पे चला जाता हूँ और 5.4 जो है, 5.14 जो है वो मैं यूज़ कर रहा हूँ, तो वो लगा देता हूँ। और मुझे दो आइकन चाहिए, एक ट्रैश का और एक सेव का, ठीक है। तो ट्रैश का आइकन जो है वो कुछ इस तरीके से होता है, देखिए ये रहा इसका कोड, ये आप ले लीजिए और टूल के अंदर लगा देना हमको इधर, ठीक है। ये ट्रैश का कोड हो गया। और मुझे क्या चाहिए, तो और मुझे यहाँ से चाहिए ट्रैश के साथ एक सेव, ठीक है। तो सेव भी कर लेते हैं, ये रहा सेव का कोड, ठीक है। दोनों कॉपी करके लगा देते हैं इधर। तो देखिए ये आ गए उस तरफ दोनों। अब हम लोग क्या करेंगे, हम यहाँ से जाएंगे और टूल के अंदर हम लोग क्या बोलेंगे, जस्ट टूल को एक तो देंगे डिस्प्ले फ्लेक्स और फिर देंगे जस्टिफाई कंटेंट और एंड, ठीक है। कंटेंट कहाँ पर जाना चाहिए, एंड में जाना चाहिए, मतलब सबसे पीछे आ जाना चाहिए, ओके। इसके बाद अगर आपको सेम यूआई बनानी है तो आप इसको ट्रैश वाले को नीचे ले लीजिए, तो ट्रैश वाला पीछे आएगा और सेव आगे आ जाएगा। साथ ही साथ हमको कुछ और चीज़ें भी करनी होगी, तो मैं टूल के अंदर जो आई टैग है सीधा उसको ही टारगेट कर लेता हूँ, ठीक है। टूल में जो आई टैग है उसको टारगेट करके हम दे देते हैं पैडिंग और 5 पिक्सल की, ठीक है। 5 पिक्सल्स की मैं पैडिंग दे देता हूँ, तो एक छोटा सा डिसेंट गैप आ चुका है, ओके। और इस पे लगा देते हैं हम लोग कर्सर पॉइंटर, ठीक है। तो देखिए कर्सर पॉइंटर्स लग गए ये, और ये मेरे डिलीट के बटन हो गए। नेक्स्ट जो हमें काम करना है वो बनाना है एक टेक्स्ट एरिया। तो टूल के जस्ट बाद में हम लोग एक पूरा टेक्स्ट एरिया ले लेंगे इधर, ठीक है। और इस टेक्स्ट एरिया की कोई रोज एंड कॉलम्स नहीं रखनी है मुझे, ये हटा देता हूँ मैं।
ठीक है। वैसे इसमें कुछ भी नहीं रखना, नाम वगैरह कुछ भी नहीं देंगे तो भी चलेगा। ये हमारा टेक्स्ट एरिया है, ठीक है। मुझे क्या करना होगा, मुझे इस टेक्स्ट एरिया को, यानी हमारे नोट के अंदर वाले टेक्स्ट एरिया को पकड़ना है, यानी उसका सिलेक्टर बनाना है, ठीक है, टेक्स्ट एरिया। और हमें यहाँ पर देना है बॉर्डर नन, मतलब बॉर्डर कुछ भी नहीं होनी चाहिए, तो बॉर्डर नन, ठीक है, इसकी बॉर्डर हटा दी हमने। फिर हमें देना है विड्थ 100% एंड हाइट 100%, ठीक है। इसकी विड्थ और हाइट कितनी होगी, 100 100% होगी। तो ये पूरा हमारा टेक्स्ट एरिया है। देखिए इसका रिसाइजर जो है वो भी मैं हटा देता हूँ, तो यहाँ पर क्या करेंगे, रिसाइज नन कर देंगे, तो रिसाइजर भी हट गया। ये आपका एक टेक्स्ट एरिया है। अब आप चाहते हो कि जब बंदा यहाँ पर क्लिक करे तो ये भी ना दिखे, मतलब साइड वाली बॉर्डर्स भी ना दिखे, तो आप क्या करोगे, आप इसके फोकस पे, ठीक है, आप यहाँ लगाओगे कॉलन फोकस, और फोकस पे आप लगा दोगे सिंपली बॉर्डर, ठीक है, 0। तो ये देखिए यहाँ पर हो गया, बॉर्डर इसकी 0 हो गई। एक बार हम लोग बॉर्डर और आउटलाइन दोनों चीज़ों को 0 करवा देते हैं, बॉर्डर भी 0, आउटलाइन भी 0, ठीक है। अब आपका टेक्स्ट वहां से ऊपर से शुरू हो रहा है इस जगह से, तो इसको भी मैं थोड़ा सा सही कर देता हूँ और मैं दे देता हूँ पैडिंग 10 पिक्सल्स की, ठीक है। तो टेक्स्ट मेरा यहाँ से शुरू होगा, ओके। और अब जो भी आप टेक्स्ट लिखना चाहते हो वो यहाँ सिंपली लिख सकते हो, ठीक है। फॉन्ट की साइज अगर आपको बड़ी करनी है तो थोड़ी सी फॉन्ट साइज बड़ी कर लीजिए, तो फॉन्ट साइज 20 पिक्सल्स ये हो गई, या फॉन्ट साइज 18 पिक्सल्स ये हो गई फॉन्ट साइज। तो ये एक बेसिक सी हम लोगों ने यूआई बना ली जिसमें ये हमारा एक नोट हो गया, ठीक है। ऑल्दो ये यहाँ पर नहीं रहेगा, एज it is JavaScript से इंप्लीमेंट करवाया जाएगा, बट ये हमारा एक नोट हो गया। नेक्स्ट मुझे क्या करना होगा, तो नेक्स्ट मुझे एक छोटा सा काम और करना है कि इस मेन के अंदर ही, या मैं कहीं भी बना सकता हूँ, वैसे मेन के अंदर कोई नेसेसरी नहीं है, एक बटन बनाऊंगा मैं जिसकी आईडी होगी ऐड नोट, ठीक है, या ऐड BTN, ये इसकी आईडी है, ठीक है। और हम लोग यहाँ पर क्या लिखेंगे, यहाँ लिख देंगे ऐड नोट, ऐड नोट, और साथ ही साथ में मुझे एक प्लस का सिंबल भी चाहिए, तो वो भी फॉन्ट ऑसम पे मिल जाता है। आप फॉन्ट ऑसम पर जाइए और यहाँ पर आपको सिंपली क्या लिखना है, ऊपर आपको लिखना है प्लस, ठीक है। तो देखिए ये आ गया, ये हमारा प्लस का सिंबल आ गया, ओके। ये तो ओरिजिनल है, ये रहा ऊपर आप देख सकते हो। अब मुझे इसके अंदर क्या करना होगा, तो मुझे इसको भी कस्टमाइज करवाना है। तो मैं चलता हूँ कस्टम CSS में, और ये जो हमारा ऐड BTN है, यानी ऐड का जो बटन है मेरा, उसको टारगेट करते हैं हम लोग, और उसको हम लोग पोजीशन देंगे फिक्स्ड, ठीक है। तो पोजीशन फिक्स्ड दे देता हूँ इसकी। पोजीशन फिक्स देने से ये उस जगह से हट जाएगा, और फिर मैं उसको राइट से इधर खिसका दूंगा, राइट से 10 पिक्सल्स, ठीक है। राइट से लेकर हम इसको 10 पिक्सल्स ले लेते हैं, ठीक है, राइट से 10 पिक्सल्स और टॉप से भी मैं इसको 10 पिक्सल ले लेता हूँ। तो ये एक फिक्स जगह पे पड़ा है। फिर मैं इसको दे देता हूँ बैकग्राउंड कलर, और बैकग्राउंड कलर जो होगा मेरा वो ये होगा, ठीक है। तो बैकग्राउंड कलर हम लोग दे देते हैं। तो ये आपका एक बैकग्राउंड कलर हो गया। इसका जो कलर होगा वो वाइट होना चाहिए, तो वाइट कलर ले लेता हूँ मैं। इसमें कुछ और चीज़ें कर देते हैं, जैसे पैडिंग दे देते हैं हम लोग 10 पिक्सल्स की, तो थोड़ा सा गैप आ जाएगा। ओके, फिर इसकी बॉर्डर को आपको 0 कर देना है, आउटलाइन को आपको 0 कर देना है, तो बॉर्डर आउटलाइन कुछ नहीं होनी चाहिए, और इसकी एक बॉर्डर रेडियस ले लेते हैं, ठीक है। तो ये एक बेसिक सा आपका बटन हो गया। मतलब ये वो सारी चीजें हैं जो आप लोगों को I guess आती होगी, because JavaScript का प्रोजेक्ट करने से पहले ये चीजें आप लोगों को आनी चाहिए जिसमें आप लोगों को बेसिक यूआई वगैरह बनाना अच्छे से पता हो। तो अब नेक्स्ट ये हमारा ऐड नोट का बटन हो गया। हम लोग क्या करेंगे, हम लोग यहाँ पर आते हैं और इसकी भी थोड़ी सी फॉन्ट साइज मैं बड़ी कर देता हूँ, ठीक है। काफ़ी ज़्यादा बड़ी हो गई है फॉन्ट साइज, थोड़ा सा इसको कम कर लेते हैं, ठीक है। तो ऐड नोट का बटन है, वैसे मेरे ख्याल से फॉन्ट साइज बड़ी ना करें तो ही डिसेंट लग रहा था, ठीक है। तो ये आपका ऐड नोट का एक बटन हो गया, और ये जो नोट्स है वो इसकी लाइन में नहीं आने चाहिए, थोड़े से नीचे ले आते हैं अपन इसको। तो इसको नीचे लाने के लिए हम लोग क्या करेंगे, मार्जिन फ्रॉम टॉप और दे देंगे 20 पिक्सल्स, ठीक है। मार्जिन फ्रॉम टॉप को थोड़ी सी ज़्यादा दे देते हैं, 30 पिक्सल्स। ओके, ये जस्ट मैं इसलिए कर रहा हूँ ताकि जब मैं रिस्पॉन्सिव करूँ तब ये कुछ इस तरीके से ओवरलैप ना करे, ठीक है। मुझे कुछ और पिक्सल्स इसको नीचे लाना पड़ेगा, ठीक है। I guess अभी ये इनफ है, 55 पिक्सल्स नीचे लेके आ गए हम लोग, और ये हमारा बॉक्स हो गया, ठीक है। तो एक बॉक्स मेरे पास आ चुका है नोट वाला, और इसी टाइप से मैं अगर नोट वाले 4-5 बॉक्सेस और बनाता हूँ तो ये कुछ ऐसे बनेंगे, ठीक है। तो आप देख सकते हो कुछ इस टाइप से बन रहे हैं, और हम लोग अब रेडी है इसको वर्क करवाने के लिए। बस मैं एक काम करता हूँ, पैडिंग फ्रॉम बॉटम दे देता हूँ ताकि नीचे से भी जो एक छोटी सी प्रॉब्लम दिख रही थी वो ना दिखे, ठीक है। तो इतना स्पेस नीचे से भी है और ऊपर से भी है, और ये मेरे नोट्स हैं, ठीक है। पहली बार पे आपको अभी सारे दिख रहे हैं because ये सारे स्टैटिक है, बट अब हम लोग इसको जावास्क्रिप्ट से डायनेमिक करने वाले हैं। तो ये बाकी सारे मैं हटा देता हूँ, और एक ये वाला जो सिंपल सा मेरा है इसको मैं कमेंट कर लेता हूँ, ठीक है। तो पहले से कोई नोट्स यहाँ नहीं होंगे, हम लोग क्या करेंगे, जावास्क्रिप्ट की मदद से लगवाएंगे। तो चलिए इसको हम लोग जावास्क्रिप्ट की मदद से अब इंप्लीमेंट कर रहे हैं। तो यहाँ तक यूआई वाला पार्ट कंप्लीट हो गया। अब आ जाते हैं जावास्क्रिप्ट को इंप्लीमेंट करने में। तो जावास्क्रिप्ट को इंप्लीमेंट करने में हम लोग कांस्टेंट ऐड btn का एक सिलेक्टर बना लेंगे। तो document.querySelector, ठीक है, और हैज एंड ऐड btn, ठीक है। तो ये मेरा एक ऐड का बटन हो गया, जिस पे क्लिक होगा तो मुझे क्या करना होगा, नोट्स ऐड करवाने होंगे, ठीक है। तो ये भी हम लोग कर देते हैं, यहाँ आ जाते हैं add btn dot add event listener, और इवेंट लिसनर में जैसे ही क्लिक होता है, ठीक है, हमें क्या करना है, हमें एक फंक्शन चलाना है और इस फंक्शन में मैं अभी अलर्ट करवा के दिखाता हूँ ताकि पता चल जाए कि एक्चुअली ये बटन क्लिक चल रहा है कि नहीं। तो देखिए बटन क्लिक चल रहा है। नेक्स्ट हम लोग क्या करेंगे, हम लोग इस अलर्ट की जगह एक बटन एक बनाएंगे ऐड नोट नाम का फंक्शन, मतलब एक ऐड नोट नाम का फंक्शन कॉल करवाएंगे। तो ऐड नोट वाले फंक्शन को मैं कॉल करवा देता हूँ और इधर मैं बना भी लेता हूँ वो फंक्शन, क्योंकि वो फंक्शन मैंने पहले से बना नहीं रखा है, ठीक है। तो ये ऐड नोट नाम का एक फंक्शन हो गया। अब ऐड नोट वाला फंक्शन क्या करने वाला है, तो ऐड नोट वाले फंक्शन में हम लोगों को इस तरीके से करना है, constant note is equals to and document dot create element, ठीक है। हम लोगों को क्या करना होगा, एक एलिमेंट क्रिएट करना पड़ेगा। तो हम लोग इसके अंदर सबसे पहले एक कांस्टेंट बनाएंगे जो एक वेरिएबल होगा नोट नाम से, और इसमें हम लोग एक एलिमेंट क्रिएट करेंगे, ठीक है। तो क्रिएट एलिमेंट डॉक्यूमेंट से हम लोग एक एलिमेंट क्रिएट कर रहे हैं और वो एलिमेंट कौन सा होगा, डिव, ठीक है। फिर हम इसके अंदर नोट डॉट क्लास लिस्ट, ठीक है, डॉट ऐड, क्लास लिस्ट में एक क्लास ऐड करेंगे जिसका नाम है नोट, ठीक है। मैं क्या कर रहा हूँ, तो मैं आपको एग्जैक्टली इसको कॉपी करके ले लेता हूँ यहाँ से और यहाँ लगा देते हैं हम लोग, ठीक है। हम इसको पूरा पूरा रेप्लिकेट कर रहे हैं, बट रेप्लिकेट किससे कर रहे हैं, with the help of DOM, ठीक है। हम लोग मार्कअप लैंग्वेज से नहीं कर रहे हैं, डॉम बना रहे हैं। तो मैंने क्या किया, एक डिव बनाई और उस डिव के अंदर क्या कर दिया, ये नोट वाली क्लास लगा दी, ठीक है। फिर हम लोग क्या करेंगे, नोट डॉट इनर टेक्स्ट, ठीक है, इनर सॉरी HTML, text नहीं हो सकता, और इनर टेक्स्ट में बैक टिक के अंदर मैं ये सारी चीजें डाल दूंगा, मतलब टूल और टेक्स्ट एरिया जो है वो मैं इसके अंदर डाल दूंगा। तो फाइनली मेरे पास क्या बन जाएगा, ये इसको हटा देते हैं हम लोग, ये जो मेरे कमेंट्स हैं वो हटा देता हूँ एक बार। तो देखो हमने क्या किया, नोट के अंदर इनर HTML में ये सब कुछ डलवा दिया। तो जो डिव बनी है ना उसके अंदर एक क्लास भी लग गई और इनर HTML में ये सब चला भी गया, ओके। तो अब हमारे पास ये एक पर्टिकुलर नोट आ गया, मतलब एक मेरे पास डिव आ गई। नेक्स्ट मुझे क्या करना होगा, तो मेरे को इसके अंदर और भी सारी चीजें करवानी है, बट मैं आपको इंस्टेंटली एक ये करके दिखा देता हूँ कि जो हमारा मेन है उसके अंदर हम लोग ऐड करवाएंगे। तो हम लोग इधर बना देते हैं main is equals to document dot query selector, ठीक है। आप गेट एलिमेंट बाय भी कर सकते हैं, बट गेट एलिमेंट में हम लोगों को उतने फंक्शंस नहीं मिलते जितने क्वेरी सिलेक्टर में मिल रहे हैं, तो इसलिए हम लोगों को वो फंक्शंस चाहिए, तो इसलिए हम लोग क्वेरी सिलेक्टर से बना रहे हैं, ठीक है। और हम लोग कर देंगे मेन डॉट अपेंड चाइल्ड, ठीक है, और अपेंड चाइल्ड में हमें क्या करना है, नोट अपेंड करवा देना। अभी इसके बीच में हमें और भी चीजें करवानी है, बट एक बार उसको हम लोग साइड में रख देते हैं। तो मेन के अंदर हमें क्या अपेंड करवाना है, एक नोट। तो अब नेक्स्ट अपन चलते हैं और ये हमारा पेज है, इस पे ऐड पे क्लिक करते हैं तो आप देखिए नए नए नोट्स ऐड होते जा रहे हैं और हर बार क्या कर रहा है ये देखिए, यहाँ पर अगर मैं दिखाता हूँ आपको तो हर बार यहाँ इधर नीचे आ जाते हैं हम लोग, ठीक है। ये मेन है, मेन के अंदर अगर आप देखेंगे तो ये देखिए बहुत सारे नोट्स ऐड होते जाएंगे, ठीक है, एक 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 करके जो हमारा मेन है उसके अंदर नोट ऐड होते जाएंगे। तो जैसे जैसे आप यहाँ क्लिक कर रहे हो तो डॉम क्या कर रहा है, यहाँ नोट्स को ऐड करवा रहा है, ठीक है। अब नेक्स्ट जो हमें काम करना है वो ये है कि हमें कुछ इवेंट्स बनाने हैं, ठीक है। तो जैसे यूजर ने सपोज यहाँ क्लिक किया, ये नोट तो आ गया, बस इसके डिलीट डिलीट भी होना चाहिए, इसके क्लिक पे सेव भी होना चाहिए। चलो सेव का लॉजिक बाद में देखेंगे, बट डिलीट के क्लिक पे डिलीट का लॉजिक देख लेते हैं पहले, ठीक है। तो हम यहाँ पर आएंगे और हम लिखेंगे नोट डॉट नोट के अंदर क्वेरी सिलेक्टर, और नोट के अंदर जो एक क्लास लगी हुई है, दो क्लासेस मैं बना देता हूँ यहाँ खुद से। एक क्लास मैं बना देता हूँ जस्ट ट्रैश नाम से और एक क्लास मैं बना देता हूँ सेव नाम से। ये फॉन्ट ऑसम की क्लासेस नहीं है, ये मैंने अपने आप बनाई है। और ये हम लोग बना देते हैं trash dot add event listener, ठीक है। ट्रैश पर जब क्लिक होगा, मतलब जब बंदा ट्रैश पर क्या करेगा, क्लिक करेगा, तो हमें एक फंक्शन चलाना होगा, ठीक है। जैसे ही बंदा ट्रैश पे क्लिक करता है हमें एक फंक्शन चलाना होगा, और इस फंक्शन में हम लोग क्या करेंगे, तो इस फंक्शन में लिखेंगे नोट डॉट रिमूव। जैसे ही इस पर बंदा क्लिक करे, मतलब जैसे ही ट्रैश पर क्लिक करे, हमें क्या करना है, इस पर्टिकुलर नोट को रिमूव करवा देना है। तो अब ट्राई मार के देखते हैं कि ये काम करता है कि नहीं। तो जैसे मैं डिलीट पे क्लिक कर रहा हूँ, आप देख रहे हैं नोट यहाँ से डिलीट हो रहा है, देख सकते हो आप, ठीक है। ये हो गया। अब नेक्स्ट हमें क्या करना होगा, तो नेक्स्ट हमें सेव वाले बटन को भी लॉजिक लगाना पड़ेगा। मतलब ये जो सेव वाला बटन है उस पर जब यूजर क्लिक करे तो उसका लॉजिक भी लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ तक तो हमारे नोट्स आ रहे हैं, और साथ साथ में आप देख सकते हो मैं यहाँ कुछ टाइप भी कर सकता हूँ, हेलो एवरीवन, ठीक है, ये हम लोग टाइप भी कर सकते हैं। लेकिन जब मैं रिफ्रेश कर रहा हूँ तो ये यहाँ रुक नहीं रहा है, तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, सेव का लॉजिक लगाना पड़ेगा। तो अभी यहाँ आते हैं अपन लोग और लिखते हैं नोट डॉट क्वेरी सिलेक्टर, ठीक है। क्वेरी सिलेक्टर में जब सेव पर बंदा क्लिक करे, ठीक है, सेव पर जैसे ही बंदा क्लिक करे तो हम लोगों को एक फंक्शन चलाना होगा, ठीक है। तो वो फंक्शन एक और फंक्शन को कॉल करेगा जिसका नाम होगा सेव नोट्स, ठीक है। तो ये सेव नोट्स वाला फंक्शन अभी हमने बनाया नहीं है, बट बना लेते हैं। चलिए ऊपर, और यहाँ पर आ जाते हैं कांस्टेंट, ओके, सेव नोट्स सबसे ऊपर मैं बना लेता हूँ। Okay, constant save notes is equals to arrow function. आप चाहें तो कोई भी फंक्शन ले सकते हैं, एरो फंक्शन भी ले सकते हैं या फंक्शन कीवर्ड से फंक्शन भी बना सकते हैं। तो सेव नोट्स, और सेव नोट्स में हम लोगों को क्या करवाना है एग्जैक्टली, तो सेव नोट्स में हम लोगों को वो सारे नोट्स जो बने हैं अब तक, ठीक है, मतलब जैसे ही बंदा यहाँ पर क्लिक करता है तो ये जो नोट्स बन रहे हैं इनको लोकल स्टोरेज में डालना है, ठीक है। तो इसके लिए क्या करना होगा हमें, तो इसके लिए हम लोग यहाँ पर बनाएंगे constant notes is equals to, ठीक है, नोट्स is equals to, और हम यहाँ पर करेंगे document dot query selector all, ठीक है। सारे के सारे एलिमेंट्स चाहिए मुझे जो नोट के अंदर टेक्स्ट एरियाज हैं उनको उठा के लेके आओ। तो जितने टेक्स्ट एरियाज होंगे उतने ऑब्वियसली नोट बने होंगे, तो नोट के अंदर जो टेक्स्ट एरियाज है उनको उठा के लेके आओ। और क्या करना है, और यहाँ पर बनाना है कांस्टेंट डेटा। तो डेटा पहले से क्या होगा, एम्प्टी होगा, मतलब कुछ भी नहीं होगा उसके अंदर, ठीक है। और फिर हम लोग यहाँ ये करेंगे नोट्स डॉट फॉर ईच, और एक एक नोट को उठाएंगे, ठीक है, एक एक नोट को हम लोग उठाएंगे और सिंपली हम लोग यहाँ पर ये करेंगे डेटा डॉट पुश, ठीक है, नोट।
एक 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 नोट उठाएंगे और वो हम लोग इसमें पुश कर देंगे, ठीक है। तो इसको क्योंकि एक फंक्शन है, हो सकता है काफ़ी लोगों को ये ना पता हो कि arrow function one line functions भी होते हैं, तो मैं इसको ऐसे बना देता हूँ। तो सारे नोट्स मैं उठा के लाऊंगा, एक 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 लूप में चलेंगे। मैं आपको दिखा भी देता हूँ एक बार, ठीक है। कंसोल लॉग, सारे नोट्स हमारे पास आ जाएंगे। तो मैं सेव पे क्लिक करवा के दिखाऊंगा। देखिए यहाँ पर सेव पे क्लिक किया तो देखो चार टेक्स्ट एरियाज आ गए मेरे पास। और मैंने क्या किया, चारों टेक्स्ट एरियाज को एक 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 बार चलाया और इसकी वैल्यू को हम लोग क्या कर देंगे, फाइनली इसके अंदर पुश कर देंगे डेटा वाले वेरिएबल के अंदर, ठीक है। तो कंसोल लॉग करते हैं डेटा वाले वेरिएबल को भी। अब देखिए मैं यहाँ पर आया और मैंने लिखा हेलो एवरीवन, ठीक है, और मैंने यहाँ सेव पे क्लिक किया तो देखो ये चला गया डेटा के अंदर हेलो एवरीवन। मैंने एक और नोट बनाया और मैंने लिखा how are you, ठीक है, और फिर मैंने सेव पे क्लिक किया तो देखो दो चीजें चली गई, हेलो एवरीवन और how are you. अब इनको हमको कहाँ डालना है, लोकल स्टोरेज के अंदर। तो मेरे पास ये डेटा आ चुका है, मैं इसको लोकल स्टोरेज में डालना चाहता हूँ। तो हम लोग लिखेंगे local storage dot set item, ठीक है, local storage dot set item, और यहाँ पर लिख देंगे नोट्स कॉमा json dot stringify, ठीक है, json dot stringify data. हमें क्या करना है, ये जो हमारे सारे नोट्स हैं, ठीक है, जैसे मैंने ये लिखा हेलो एवरीवन, ये मैंने सेव पे क्लिक किया, ये मैंने लिखा how are you, ठीक है, ये मैंने सेव पे क्लिक किया। तो जैसे मैं सेव पे क्लिक करता हूँ तो ये जो सारा डेटा है वो किसके पास आ रहा था, मैंने आपको दिखाया, इसमें एक एरे के अंदर आ रहा था। उस एरे को मैंने स्ट्रिंग बनाकर यहाँ डाल दिया लोकल स्टोरेज में। तो आपको इधर आना है, डेवलपर्स टूल पे एप्लीकेशन पे क्लिक करना है, लोकल स्टोरेज, और आप यहाँ पर अगर देखेंगे तो ये नोट्स में पड़े हैं, देखिए सारे के सारा डेटा आ गया। मैं अगर यहाँ पर क्लिक करता हूँ, एक और नोट ऐड करता हूँ मैं, और मैं इधर लिख देता हूँ welcome to WsCube Tech, ठीक है, और फिर सेव पे क्लिक करूंगा तो आप देखो लोकल स्टोरेज अपडेट हो रहा है। आपको इस जगह पर नीचे दिख रहा होगा कि लोकल स्टोरेज में डेटा अपडेट हुआ है, ठीक है। तो बहुत सिंपल सा कंसेप्ट है। आप क्या कर रहे हो, लोकल स्टोरेज के अंदर डेटा डलवा रहे हो, सेव नोट्स वाला फंक्शन जैसे ही कॉल होता है वैसे ही। और एक और काम करेंगे हम लोग कि यूजर जैसे ही एक नोट ऐड करता है, ठीक है, यूजर जैसे ही एक नोट ऐड करता है तो हम लोग ये अपेंड करवाने के बाद सेव नोट्स को कॉल कर देंगे। तो सपोज क्या होगा कि यूजर यहाँ पर आया और उसने ये दो नोट्स ऐड किए, बट उसने कुछ टाइप नहीं किया और गलती से रिफ्रेश कर दिया, तो वो दो नोट्स भी वापस उसको दिखने चाहिए। अभी कैसे दिखेंगे उसका लॉजिक लगाना बाकी है, बट हम लोगों ने ये कर दिया है कि देखिए आप यहाँ पर दो एम्प्टी नोट्स दिख रहे हैं। जैसे मैं एक बार क्लिक करता हूँ तो एक एम्प्टी नोट आ गया, ठीक है, ये आ रहा है। और आप जैसे डिलीट करते जाओगे तो फिर से हम लोगों को डिलीट के केस में भी रिमूव होने के बाद सेव नोट्स वाले फंक्शन को कॉल करना है। तो सेव नोट्स वाला फंक्शन क्या करता है, जैसे आपने तीन नोट्स ऐड किए तो आप देखेंगे तीन एम्प्टी है, आपने दो को डिलीट कर दिया तो एक ही बच गया इधर, ठीक है। अब ये इस तरीके से काम कर रहा है और फाइनली हम सिंगल को भी डिलीट कर देंगे तो एक एम्प्टी एरे बच जाएगा, ओके।
अब हमारा काम हो गया, नोट्स हम लोगों ने सेव करवा दिए। अब हम चाहते हैं कि यूजर जब पेज पर आए तो उसको नोट्स दिखने चाहिए। तो हम लोग एक सेल्फ कॉलिंग फंक्शन बनाएंगे, एक ऐसा फंक्शन जो पेज लोड होते ही चलेगा। तो पैरेंथेसिस फंक्शन, ठीक है, और इस फंक्शन की लास्ट में मैं यहाँ कॉलिंग करवा देता हूँ ये, ठीक है। ये फंक्शन क्या करने वाला है, तो ये फंक्शन सबसे पहले पेज लोड होते ही चेक क्या करेगा, ये चेक करेगा constant notes is equals to local storage dot get item. Local storage में से आइटम निकालेगा, कौन सी, नोट्स वाली जो लोकल स्टोरेज में मैंने डाला था वो निकालेगा और हमको यहाँ पर कंसोल में दिखाएगा, ठीक है। पेज लोड होते ही अभी मैं क्या करता हूँ, एक मैंने क्लिक किया और एक बार देखते हैं कुछ कंसोल में एरर आ रही है। ऐड इवेंट लिसनर ये बता रहा है not a function, ठीक है। तो देखिए मैंने ऐड पे क्लिक किया और मैंने यहाँ पर लिखा हेलो, ओके, और मैंने सेव पे क्लिक कर दिया। फिर मैंने ऐड पे क्लिक किया और मैंने WsCube Tech लिखा, फिर मैंने सेव पे क्लिक कर दिया। अब क्या होगा, अब जब मैं रिफ्रेश करूंगा, ठीक है, तो लोकल स्टोरेज में अगर ये डेटा पड़ा है तो मुझे यहाँ पर दिखाना चाहिए, ठीक है। तो देखते हैं एक बार, local storage dot get notes लिखा था मैंने और यहाँ पर मैंने नोट्स नाम से ही बनाया है, ठीक है। तो कंसोल में हम लोगों को ये डेटा दिखना चाहिए, तो कंसोल लोकल स्टोरेज और ओके, तो आप देख सकते हो जो हमारे लोकल स्टोरेज में डेटा पड़ा था वो पेज रिफ्रेश होते ही ये मुझे यहाँ पर दिखा रहा है, ओके। और एक काम करता हूँ मैं, क्योंकि ये लोकल स्टोरेज के नोट है तो मैं यहाँ लिख देता हूँ ls note, ठीक है। ls note यानी लोकल स्टोरेज के नोट है ये। तो कुछ इस तरीके से आप लोगों को दिख रहे होंगे यहाँ पर। अब मैं कोई नोट ऐड करता हूँ, ठीक है, जैसे मैंने टेस्ट ऐड किया और सेव कर दिया और मैं रिफ्रेश करता हूँ तो देखिए ये टेस्ट आ रहा है, क्योंकि आपने क्या किया, पुराने वाले ओवरराइट करवा दिए, बट मुझे पुराने वाले भी यहाँ दिखाने हैं। तो अब इस केस में जब मेरे पास ये नोट्स आ गए तो मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पर सिंपली चलाऊंगा JSON dot parse, क्योंकि मैंने उनको स्ट्रिंग बना के डाला था तो मैं इनको वापस क्या कर दूंगा, पार्स करवा के एक ऑब्जेक्ट बना दूंगा, मतलब एक एरे बना दूंगा ताकि मैं इस पे लूप चला सकूं, ठीक है। तो मेरे पास ये लोकल स्टोरेज के नोट्स आ गए और अब हम लोग यहाँ करेंगे डॉट फॉर ईच और यहाँ पर हम लोग चलाएंगे ls note. तो मेरे पास जितने सारे नोट्स आए हैं, ठीक है, जितने सारे मेरे पास नोट्स आए हैं उनमें से मैं एक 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 नोट उठा रहा हूँ और मैं क्या कर रहा हूँ, मैं ऐड नोट वाला फंक्शन कॉल कर रहा हूँ। तो देखिए फंक्शनल प्रोग्रामिंग का यही फायदा है कि आपने ऐड नोट का फंक्शन बनाया था, अब आपने वापस उसको कॉल कर दिया तो क्या होगा, ये लूप में चलता रहेगा। और देख लेते हैं, ये बोल रहा है add note can not be, कोई बात नहीं, ऐड नोट डिक्लेयर करने से पहले यूज नहीं कर सकते, तो हम लोग इस फंक्शन को सबसे नीचे ही ले जाते हैं, ठीक है, सबसे नीचे यहाँ पर लेके आ जाते हैं। देखिए तो अब क्या हुआ, जैसे आप पेज पर आए आपको एक पहले से दिख रहा है, इस पे मैंने डाला टेस्टिंग the data, save किया, ठीक है, एक और डाला WsCube Tech लिख के, ठीक है, और सेव कर दिया। अब मैं जितनी बार रिफ्रेश कर रहा हूँ मुझे दो टेक्स्ट एरियाज बने हुए दिख रहे हैं, आप देख सकते हो दो मुझे ये दिख रहे हैं, बट इनके अंदर डेटा नहीं है। तो डेटा डलवाने के लिए भी हमें क्या करना पड़ेगा, ऐड नोट वाले फंक्शन को थोड़ा सा मॉडिफाई करना पड़ेगा। हम यहाँ से क्या भेजेंगे, ls note, मतलब एक पर्टिकुलर नोट यहाँ से भेजेंगे और वहां पर हम लोग लिखेंगे टेक्स्ट, ठीक है, वहां पर हम लोग लिखेंगे text is equals to empty। पहले से टेक्स्ट खाली होगा, मतलब क्या बोल रहे हैं हम लोग बोल रहे हैं कि ऐड नोट का जो डिफॉल्ट आर्ग्यूमेंट है टेक्स्ट, वो एम्प्टी है। क्यों है? क्योंकि बंदा क्लिक पे भी तो ऐड नोट करवाएगा, क्लिक पे भी ऐड नोट करवाएगा, तो उस टाइम पर तो वो कुछ भेजेगा नहीं, तो तब वो खाली रहेगा। लेकिन जब लोकल स्टोरेज से आएगा तब वो भरा हुआ होगा, मतलब उसमें कुछ ना कुछ होगा। जब लोकल स्टोरेज से आ रहा है और उसमें कुछ है तो हम लोगों को क्या करना है, हम लोगों को यहाँ पर इसके अंदर टेक्स्ट एरिया के अंदर प्रिंट करवा देना है। तो मैं डॉलर पैरेंथेसिस से ये टेक्स्ट प्रिंट करवा देता हूँ। तो देखिए जब क्लिक पे ये ऐड नोट वाला फंक्शन कॉल होगा तो टेक्स्ट क्या होगा, एम्प्टी होगा, मतलब कुछ भी नहीं होगा, ठीक है, तो यहाँ पर कुछ भी नहीं जाएगा। लेकिन जब लूप में चल रहा है, लोकल स्टोरेज से जब आया है, तब क्या होगा, कुछ ना कुछ टेक्स्ट होगा। ओके, और अब मैं वापस रिफ्रेश करता हूँ और हम लोग यहाँ पर आ जाते हैं, testing, save data, save, refresh करते हैं। देखो आप कितनी भी बार रिफ्रेश करोगे ये डेटा आपको हमेशा पड़ा हुआ मिलेगा और यहाँ पर आप जाओगे तो ये रहा। अब मैं डिलीट पे क्लिक करता हूँ और रिफ्रेश करता हूँ तो जो डिलीट हो गया था वो हट गया। फिर डिलीट पे क्लिक किया तो देखिए जो डिलीट हो गया वो हट गया। ये हमारा लोकल स्टोरेज के थ्रू लॉजिक बन गया। अब इसके बाद हमें कुछ और चीजें भी लगानी पड़ेगी, जैसे क्या कि एक ना एक जो टेक्स्ट एरिया है वो तो यहाँ रहना ही चाहिए। तो ये जो सेल्फ कॉलिंग फंक्शन है उसको हम लोगों को थोड़ा सा मॉडिफाई करना है। और हमें क्या करना है, हमें यहाँ पर लगाना है कि जो लिस्ट ऑफ नोट्स आई है, if ls dot note की लेंथ, जो ये ls dot note है इसकी अगर जो लेंथ है, ठीक है, वो अगर क्या आती है, जीरो आती है, ठीक है, ls dot note की लेंथ, तो अगर उसकी लेंथ जीरो आती है तो हम लोगों को क्या करना है, हम लोगों को लिखना है local storage dot remove item, वो आइटम वहां से रिमूव ही करवा देना है। कौन सा वाला, जो नोट्स वाला आइटम हम लोगों ने बनाया था वो वहां से रिमूव ही करवा देना है। वरना हम लोगों को क्या करना है, वरना हम लोगों को ये एक नया टेक्स्ट एरिया ऐड करवा देना है, मतलब ऐड नोट हम लोगों को एम्प्टी चला देना है, ठीक है। तो एक बार फिर से हम लोग ट्राई करते हैं जितना हम लोगों ने बनाया है। तो टेस्टिंग the data, और ये मैंने सेव किया, फिर मैंने यहाँ पर लिखा WsCube Tech और ये मैंने सेव किया, ठीक है, और रिफ्रेश करते हैं तो ये मैंने अब दोनों डिलीट कर दिए। अब रिफ्रेश करता हूँ तो जब मेरे पास कुछ भी ना हो तो एटलीस्ट एक खाली टेक्स्ट एरिया यहाँ पर होना चाहिए। तो उसका लॉजिक हम लोग कैसे लगाएंगे, तो उसका लॉजिक लगाने के लिए हमें थोड़ा से मॉडिफिकेशंस करने पड़ेंगे सेव नोट के अंदर, ठीक है।
सेव नोट के अंदर हम लोग क्या मॉडिफिकेशंस करेंगे कि ये जो हमारे नोट्स हैं, ठीक है, ये जो हमारा डेटा है, अगर वो डेटा खाली होता है, मतलब अगर वो डेटा कुछ है ही नहीं, तो हम लोग यहाँ लिखेंगे if data dot length is equals to equals to 0। अगर डेटा खाली है तो इसका मतलब लोकल स्टोरेज में कुछ नहीं है, मतलब लोकल स्टोरेज में डालने के लिए कुछ नहीं है। तो लोकल स्टोरेज में से अगर नोट नाम की कोई आइटम पड़ी है तो उसको हम लोगों को क्या कर देना है, रिमूव करवा देना है, और एल्स हम लोगों को लोकल स्टोरेज में कुछ डलवा देना है, ठीक है। तो हमने क्या लॉजिक लगाया, हमें पता है कि डेटा हमारे पास जो है वो किससे बन रहा है, ये टेक्स्ट एरिया से बन रहा है। तो यूजर जब सब कुछ डिलीट कर चुका है तो एक भी टेक्स्ट एरिया नहीं बचा है, तो जब एक भी टेक्स्ट एरिया नहीं है तो डेटा की लेंथ ऑब्वियसली जीरो होगी। तो डेटा की लेंथ अगर जीरो होती है तो हम लोगों को क्या करना है, लोकल स्टोरेज में जब यूजर डिलीट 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 करते जा रहा है तो हम लोगों को लोकल स्टोरेज में से ये नोट्स वाला जो है उसको रिमूव ही करवा देना है पूरी तरीके से, ठीक है। तो इससे हमारा आगे काम ये सही हो जाएगा कि ये जो हमारे LS आ रहे हैं उसमें चांसेस है कि नल भी आए, ठीक है। तो अगर LS equals to equals to null आता है, मतलब जब कुछ भी नहीं होगा तो ऑब्वियसली नल आएगा। तो जब नल आता है और नहीं आता है, अगर नल नहीं आता है इसका मतलब लोकल स्टोरेज में कुछ पड़ा है, तो हम लोग क्या करेंगे, ऐड नोट्स करवाएंगे, वरना हम लोग एक एम्प्टी ऐड नोट करवा देंगे, ठीक है। ऐड नोट तो आपको करवाना है दोनों केस में, बस इसमें क्या है डेटा डाल के करवाना है और इसमें एक एम्प्टी करवा देना है। तो अब जब आप रिफ्रेश करोगे, यहाँ पर एक बार चेक कर लेते हैं कंसोल कुछ एरर तो नहीं थ्रो कर रहा है। तो एक बार तो हम लोगों को मैनुअली लोकल स्टोरेज डिलीट करना पड़ेगा। तो ये मैं लोकल स्टोरेज मैनुअली डिलीट कर चुका हूँ। अब मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ, डिलीट किया मैंने। देखिए जब मैं सबसे लास्ट एलिमेंट को डिलीट कर रहा हूँ, ठीक है, ये मेरा सबसे लास्ट एलिमेंट है, तो यहाँ पर नोट करना ये जो लोकल स्टोरेज है वो पूरा ही हट जाएगा। और रिफ्रेश करने पे एक एम्प्टी आ रहा है और यहाँ पर हमने लिखा टेस्टिंग, फिर हमने सेव किया, ऐड किया, फिर टेस्टिंग लिखा, फिर सेव किया और रिफ्रेश किया, दोनों आ रहे हैं। और जब हम लोग डिलीट कर देंगे तो एक भी नहीं है और एकदम फ्रेश नया आ रहा है, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से ये काम करता है। फाइनली एक छोटी सी चीज और लगा देता हूं मैं, जिसमें हम लोग क्या करेंगे, हम लोग नोट के अंदर जो टेक्स्ट एरिया है, ठीक है, नोट के अंदर जो क्वेरी सिलेक्टर से टेक्स्ट एरिया है, जैसे ही उस पर क्या होगा, हम लोग लगाएंगे उस पर फोकस आउट होगा, ठीक है। फोकस आउट का मतलब कि यूजर वहां से लिख के हट चुका है, तो हम लोग फिर से एक फंक्शन चला देंगे सेव नोट वाला, ठीक है। इससे क्या होगा कि जब यूजर हमारा लिख कर हट जाएगा, ठीक है, जैसे यूजर ने लिखा कुछ और हट गया, तो आप देखना यहाँ पर अपने आप टेस्ट आ गया, सेव पे क्लिक करने की जरूरत नहीं पड़ रही है। यहाँ पर लिखा कुछ और हट गया तो देखिए अपने आप ऐड हो गया, तो सेव करने की जरूरत नहीं है आपको, ये ऑटो सेव पर चला गया अब, ठीक है। तो इस तरीके से ये पूरा एक नोट एप्लीकेशन काम कर रहा है जिसके अंदर आप डेटा को लोकल स्टोरेज में भी डलवा रहे हो, मतलब आपका यूजर रिफ्रेश भी कर देगा तो भी पड़ा रहेगा। इस वीडियो में जो हम लोगों ने कोड बनाया उस प्रोजेक्ट को मैं गिटहब पे अपलोड कर दूंगा और गिटहब की लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी। सो I hope guys ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। That's it for this video, thank you so much for watching.